हेलो एवरीवन, आज हम बनाएंगे Eggless Whole wheat brownie। इसे हम पैन में बनाएंगे बिना अंडे के, बिना रिफाइंड फ्लावर और बिना रिफाइंड शुगर। तो हमने इसे हेल्दी बनाने की कोशिश की है और इस तरह से बनाया है ताकि आप सभी इसको घर में बहुत आसानी से बना सकते हैं। और जो हमने इसकी गार्निश की है वो बहुत ही सिंपल वे में करी है। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम एक बॉल के ऊपर एक छन्नी रख देंगे। इसमें हम डालेंगे एक कप आटा। यहाँ हम गेहूं का आटा यूज़ कर रहे हैं। इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच कोको पाउडर, एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर, आधी छोटी चम्मच बेकिंग सोडा, एक छोटी चम्मच कॉफ़ी पाउडर डालेंगे। इन सबको हम अच्छे से छान लेंगे। छानने से एक तो जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं वो भी निकल जाती हैं और जो आप ब्राउनी बनाएंगे वो स्पॉन्जी बनेगी और अच्छी बनेगी। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम एक दूसरे बाउल में जो हमारे वेट इंग्रेडिएंट्स या जो गीले इंग्रेडिएंट्स हैं वो मिक्स करेंगे। इसमें हम डालेंगे थ्री फोर्थ कप दही, वन फोर्थ कप ऑयल डालेंगे, एक छोटी चम्मच वनीला एसेंस और यहाँ पर मैं 90 ग्राम ब्राउन शुगर ले रही हूँ। ब्राउन शुगर कई बार इस तरह से थोड़ा सा जम जाता है या हार्ड हो जाता है, तो या तो आप इसे माइक्रोवेव में कुछ सेकंड्स के लिए चला लें तब ये सॉफ्ट हो जाएगा, या फिर आप इसे मिक्सर जार में भी आप इसे ग्राइंड कर सकते हैं या पीस सकते हैं। यहाँ मैंने इसे मिक्सर जार में डाल के ग्राइंडर जार में और इसे पीस लिया है। ये मैंने 90 ग्राम ब्राउन शुगर डाली है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसे इसके लिए इलेक्ट्रिक विस्कर भी यूज़ कर सकते हैं। और ये एकदम स्मूथ बैटर बन गया है। तो अब हम इसमें अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिक्स करेंगे। ये सबसे पहले मैंने आधा डाला है अभी और फिर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये आधा ड्राई इंग्रेडिएंट्स अब दोबारा हम इसमें डालेंगे बचा हुआ और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और क्योंकि अब ये थोड़ा सा गाढ़ा बैटर लग रहा है तो हम इसमें थोड़ा पानी और डालेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी करके इसमें डालेंगे और इसका एक स्मूथ बैटर तैयार करेंगे। यहाँ मैंने टोटल थ्री फोर्थ कप पानी का यूज़ किया है। और ये ब्राउनी बैटर बनकर के तैयार है। अब हम एक पैन में दो कप नमक डालेंगे। ये नमक आपको ब्राउन कलर का लग रहा होगा क्योंकि मैंने इससे बेकिंग कई बार की है। इसको अच्छे से फैला लेंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे 10 मिनट के लिए गर्म करने के लिए रखेंगे, जैसे हम अपने अवन को प्री हीट करते हैं। अब ये ब्राउनी बैटर में हम थोड़े से बारीक कटे हुए अखरोट डाल रहे हैं। आप चाहें तो अपनी पसंद के और भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं और थोड़े से हम इसमें चॉकलेट चिप्स डाल रहे हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम ये एक केक टिन लेंगे। इस पर हमने पहले से ही ऑयल से ग्रीस कर लिया था, फिर इसके ऊपर बटर पेपर लगा लिया है। अब हम इसमें ये ब्राउनी बैटर डालेंगे।
पूरे ब्राउनी बैटर को हमने इवनली फैला लेंगे और इसे दो से तीन बार टैप करेंगे ताकि जो भी एयर बबल्स हों वो निकल जाएं। अब हम इसके ऊपर बारीक कटे हुए अखरोट डाल देंगे और थोड़े से चोको चिप्स डाल देंगे। अब हम इसे गरम किए हुए पैन में रखेंगे नमक के ऊपर और इसे 40 मिनट के लिए हम प्रॉपर पकने देंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर। और पूरे 40 मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं हमारी ब्राउनी बनकर के बिल्कुल तैयार है। और टूथपिक अगर डालेंगे तो टूथपिक बिल्कुल क्लीन बाहर आ रही है, तो ये परफेक्टली बेक हुई है। अब हम इसे रूम टेम्परेचर पर बिल्कुल ठंडा होने देंगे और फिर हम इसे डीमोल्ड करेंगे। इस तरह से प्लेट के ऊपर आप इसे पलट दें और इसका आराम से हम बटर पेपर निकाल लेंगे। और इसे फिर सीधा कर लेंगे। और आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट, मॉइस्ट और गुई बनी है ये। अब हम इसके लिए बहुत ही सिंपल सी गार्निश तैयार करेंगे। हम वाइट चॉकलेट ले लेंगे, या तो आप इसे माइक्रोवेव में कुछ सेकंड्स के लिए गर्म कर लें या फिर आप इसे डबल बॉयलर पर गर्म करके इसे पाइपिंग बैग में डाल लेंगे और फिर पाइपिंग बैग से इस तरह से हम इसके ऊपर सिंपल सा डिज़ाइन बना देंगे। आप इसे अपनी पसंद से किसी भी तरह से इसे गार्निश कर सकते हैं या आप इसे प्लेन भी इंजॉय कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो लीजिए हमारी नटी, फजी, गुई और सॉफ्ट और मॉइस्ट चॉकलेट ब्राउनी बनकर के तैयार है। ये बहुत ही सॉफ्ट और मॉइस्ट है। तो आप इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करें और पास लगी बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आप हमारा कोई भी नया वीडियो मिस ना करें। And thanks for watching.